आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आज की वीडियो में देखेंगे रिफ्लेक्सोलोजी का इतिहास प्राचिन समय से लेकर आज तक रिफ्लेक्सोलोजी एक बहुत ही महत्पून तरीका रहा है सरीर को प्राकर्तिक तरीके से स्वस्त रखने का यह इतिहास बहुत पुराना है एंसेंट इजिप्ट के अंकमाहोर टॉम के वाल पेंटिंग्स जो 2330 BC के हैं इन वाल पेंटिंग्स में भी हम क्लिरली देख सकते हैं कि यह रिफ्लेक्सोलोजी हाथ और पैर के पॉइंट्स को दबाके कर रहे हैं एंसेंट इजिप्ट के ही इबरस पप करते हैं इसमें यह ची के कॉंसेप्ट को मानते हैं ची का मतलब होता है लाइफ फोर्स जो हमारे बॉडी के मेरीडियंस में फ्लो करती है यह मेरीडियंस हमारे पैरों के तलवे से भी गुजरते हैं और इन्हें प्रेस करने से बहुत सारे बिमारियों का इलाज किया जा सकत चाइना की ही ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन की एक बुन्यादी किताब है जिसका नाम है नीजिंग यह 200 BC की है इस किताब में भी बॉडिक एनरजी को बैलेंस करने के लिए रिफ्लेक्स लॉजी के बारे में बताये गया है भारत के इतिहास में भी इसके इंपोर्टेंस जाता है यह एंसियंट ग्रिक फिजीशन थे इन्होंने रिफ्लेक्स लॉजी के बारे में डिरेक्ली तो नहीं बताया मगर मसाज के बेनिफिट्स बताये हैं सरीर को हेल्दी रखने के लिए अभी कुछ सौ साल पहले डॉक्टर विलियम फिट्जरेल ने जॉन थेरेपी इ लोंगिट्यूटनल लाइन्स में डिवाइड किया गया है इन लाइन्स के अकॉर्डिंग अगर स्पेसिफिक पॉइंट पर हम प्रेस करते हैं तो हमें पेन में रिलीफ मिलता है डॉक्टर विलियम के काम को और आगे बढ़ाये यूनियस इंगम ने ये एक फिजियो थेरे 1930 में इन्होंने हमारे सरीर के और अलग-अलग हिस्सों का एक डिटेल रिफ्लेक्स पॉइंट डिजाइन किया हमारे पैर के तलवे में और हाथ के हतेली में जिने हम आज तक यूज करते हैं और सबसे इंट्रेस्टिंग आपने हिंदू संस्कृती में देखा होगा लोग मं आकर्तिक तरीके से स्वस्त रहने के लिए तो आज की वीडियो में हमने डिटेल में देखा रिफ्लेक्स लॉजी के इतिहास के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे रिफ्लेक्स लॉजी के किसी और इंपॉर्टन टॉपिक के साथ थैंक्यू